Hare Krishna, राधे राधे दोस्तों। तो दोस्तों, आज Ekadashi पर हम इनका श्रृंगार कर रहे हैं, जो आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। स्नान का वीडियो ऑलरेडी हम आपको शेयर कर चुके, अब इनका श्रृंगार का वीडियो हम शेयर कर रहे हैं। तो चलिए laddu और vasu जी को पहले हम तैयार करते हैं, फिर Sham Sundar जी को तैयार करते हैं। तो Sham Sundar जी का आज बहुत ही अच्छा singhar होने वाला है, तो वीडियो को फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा। और Hare Krishna TV में आपका बहुत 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 स्वागत है, तो बने रहिएगा मेरे चैनल में। तो चलिए हम करते हैं singhar. तो ये देखिए, पहले हम इन्हें बैंगल ऑरेंज कलर का पहनाएंगे। वस्त्र तो पहले ही पहन लिए थे, आप देख ही लिए थे। वीडियो बहुत लंबी हो जाती, इसलिए हमको अलग-अलग भाग में बनाना पड़ा गाइस। तो जी हाँ, इस dress में मेरे vasu बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। आज है Ekadashi, तो Ekadashi पे ऑरेंज और येलो यही dress ज़्यादा अच्छा लगता है, या तो रेड कलर का पहनाइए। आज मेरे प्रभु जी चार महीने के बाद जगे हैं, तो आज इनका singhar भी बहुत ही सुंदर होने वाला है। तेरी लीला सबसे प्यारी प्यारी हरे हरे, श्रीमन नारायण नारायण हरे हरे, श्रीमन नारायण नारायण हरे हरे। तेरी लीला सबसे प्यारी प्यारी हरे हरे, तेरी लीला सबसे प्यारी प्यारी हरे हरे, श्रीमन नारायण नारायण हरे हरे, श्रीमन नारायण नारायण हरे हरे। तो देखिए, हम तिलक वगैरह लगा चुके vasu जी को। अब हम इन्हें अंगूठी पहना रहे हैं। तो देखिए हमारे vasu जी अब अंगूठी पहन रहे हैं सोना बाबू। तो ये देखिए अंगूठी पहन लिए हमारे बाबू। अब इन्हें चिक पे भी हम बिंदी लगाएंगे, बहुत ही प्यारे लगते हैं चिक पे बिंदी लगाने से।
नोज़ पिन भी पहना दिए। अब तो laddu को भी नोज़ पिन पहना दें, हम्म, तिलक लगा दें, नोज़ पिन पहना दें अपने laddu को। क्यों गिरा रहे हैं laddu? बाबू लगा लो बाबू, बाबू बहुत नॉटी है। जी हाँ, अब देखिए इस तरह का हम इनको भी चोकर हार पहना रहे हैं। तेरी लीला सबसे प्यारी प्यारी हरे हरे। इस चोकर हार में मेरे laddu तो बहुत प्यारे लग रहे हैं। अब इन्हें हम पहनाते हैं बैंगल्स। जी हाँ, देखिए हमारे laddu जी को, प्यारे प्यारे सोना बाबू को। अब इन्हें लॉन्ग हार पहनाएंगे। जी हाँ, अब इन्हें हम पहनाएंगे mukut. तो देखिए हमारे laddu तैयार हो चुके हैं। और ये देखिए साइड में मोरपंखी लगी हुई है, बहुत ही प्यारी लग रही है ये dress. मोरपंखी के साथ पूरा स्टोन वर्क का काम हुआ है। अब बहुत ही जच रहा है मेरे laddu पे भी ये dress. देखिए बहुत ही सुंदर लग रहा है इस dress में मेरे लल्ला। अब देखिए vasu भी रेडी हो चुके हैं। अब इनको हम लगाते हैं हेयर, फिर पहनाएंगे इन्हें mukut. तो गाइस देखिए mukut हम इस कलर का पहना रहे हैं क्योंकि ये dress के साथ ये mukut बहुत ही सुंदर लग रहा है और मैचिंग भी हो रहा है। तो आज हम इनको यही mukut लगाएंगे। तो चलिए इनका हम फाइनली आपको दर्शन कराते हैं। फिर मंदिर में इनको विराजमान करने के बाद फाइनल इनका टच हम आपको दिखाते हैं। तो बस राधे राधे बोलो। तो गाइस ये हैं मेरे Sham Sundar जी। आज इनका singhar बहुत ही अच्छा होगा क्योंकि आज Ekadashi है, तो आज मेरे प्रभु जी का दिन है। तो देखिए आज मेरे ठाकुर जी किस तरह से singhar कराते हैं। तो वीडियो को अच्छे से एंजॉय करिएगा। आज बहुत ही अनोखा हम singhar करेंगे इनका। अब देखिए ठाकुर जी कैसा कराते हैं, जैसा हम सोचे हैं वैसा करा रहे हैं कि नहीं करा रहे हैं, क्योंकि ठाकुर जी तो अपनी इच्छा अनुसार ही singhar कराते हैं, आपको तो पता ही है। ये देखिए अब हम लगाते हैं सबसे पहले इन्हें तिलक।
अब पहनाते हैं नोज़ पिन। अब इनके चिक पे लगाते हैं हम। देखिए पंचामृत से अभिषेक के बाद इनके चेहरे पे कितना सुंदर साइन आया है, आप देख पा रहे होंगे। सो साइड साइड चिक में भी हम लगा देते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है इनको स्टोन से जितना सजाओ। मेरा बस चले तो इनको दिन भर सजाते ही रह जाए हम, पर क्या करें गाइस, काम भी बहुत रहता है, हम लोग हाउस वाइफ हैं। तो जी हाँ, अंगूठी पहन लिए हैं। अब दूसरे हाथ में भी हम अंगूठी पहना देते हैं। तेरी लीला सबसे प्यारी प्यारी हरे हरे, श्रीमन नारायण नारायण हरे हरे, श्रीमन नारायण नारायण हरे हरे। आज के दिन जितना जप ताप करिए उतना ही अच्छा रहता है। तो देखिए अब हम कान में इन्हें झुमकी पहना रहे हैं गम के माध्यम से चिपका देते हैं हम। देखिए इस कान में भी हम पहना रहे हैं इनको। मुझे पता नहीं क्यों ये ज्वेलरी इतना पसंद आता है कि बार बार मुझे इसी ज्वेलरी में श्रृंगार करना इनको अच्छा लगता है। मुझे बहुत पसंद आता है ये ज्वेलरी। इस ज्वेलरी में बहुत ही सुंदर लगते हैं मेरे Sham Sundar जी। तब इन्हें पहनाते हैं हम बैंगल्स। अब पहनाएंगे इन्हें कमरबंद।
उनके चिक पे भी थोड़ा हम स्टोन चिपका दें, बहुत अच्छा लगता है। <laughs> देखिए मेरी श्याम सुंदर जी <laughs> बहुत ही अच्छा लग रहा है। जी हाँ, अब इन्हें पहनाते हैं हम फूलों का हार। तो देखिए इसमें पान के पत्ते भी लगे हैं, तुलसी पत्ता भी लगा हुआ है। तो देखिए कुछ इस तरह से हम पहना रहे हैं इन्हें। फिर फूलों से इन्हें सजाएंगे हम आज। तो सज मत सांवरे नजर लग जाएगी, नजर लग जाएगी। कितना प्यारा है सिंगार के तेरी लूम नजर उतार, कितना प्यारा है। सांवरिया तुमको किसने सजाया है, तुझे सुंदर से सुंदर गहना पहनाया है, तुझे सुंदर से सुंदर गहना पहनाया है। गम के द्वारा हेयर को हम फिक्स कर दिए हैं ताकि हेयर इधर उधर ना जाए। अब पहनाते हैं हम इन्हें पग। कितना प्यारा है सिंगार के तेरे लूँ मैं नजर उतार, कितना प्यारा है सांवरिया तुमको किसने सजाया है, तुझे सुंदर से सुंदर गहना पहनाया है, तुझे सुंदर से सुंदर गहना पहनाया है। तो देखिए गाइस, इस तरह से हम मोतियों का माला है जो पग पे हम सजा रहे हैं, आप देख पा रहे होंगे। अब बहुत ही सुंदर लग रहा है ये मोती का माला। आप देखिए पग को आप जिस तरह से चाहें उस तरह से सजा सकते हैं। अभी हम इन्हें बहुत सजाएंगे आज।
तो देखिए इस तरह से हम ब्रोच लगा दिए इनके पग पर। अब हम इनका फूलों से भी करेंगे थोड़ा singhar. ये सारे फूल हम गम के माध्यम से ही चिपका रहे हैं, आप देख पा रहे होंगे। जी हाँ, देखिए कुछ इस तरह से बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। तो देखिए फाइनली मेरे पास Sham Sundar जी हो गए तैयार। अब इनका फाइनल लुक हम मंदिर के अंदर भी करते हैं। तो चलिए, तो गाइस ये देखिए पीछे से इनका कुछ इस तरह से है, आप देख पा रहे होंगे। देखिए लग रहा है साक्षात मेरे प्रभु जी घर में विराजमान हैं। सो तो है ही है, लेकिन देखिए महसूस होता है, आप देख पा रहे होंगे। तो देखिए ये है फाइनल लुक हमारे Sham Sundar जी का। आप देख के ज़रूर बताइएगा आज का इनका singhar कैसा हुआ है। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। हो सके गाइस तो शेयर भी कर दिया कीजिएगा। और जो हमारे चैनल पर नए हैं तो वो सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। आप लोग एक लाइक करते हैं तो मुझे बहुत मोटिवेशन मिलती है और आप लोगों का कमेंट से भी हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो गाइस आप लोग अपना कमेंट में ज़रूर बताया कीजिए कि आपको कौन सी वीडियो देखनी है। हम कोशिश करेंगे आपकी हर वीडियो आप, आपको देने के लिए। तो आप लोग अपना कमेंट में ज़रूर बता दिया कीजिए कि आगे आप कौन सी वीडियो देखनी है। तो देखिए गाइस ये रहे हमारे Sham Sundar जी, इनका फाइनल लुक इस तरह से है पूरा। अब बहुत ही सुंदर पीताम्बरी dress में लग रहे हैं। और ये देखिए हमारे vasu जी, vasu जी तो बहुत मुस्कुरा रहे हैं। <laughs> vasu, ये रहे मेरे laddu. तो देखिए कुछ इस तरह से इनका Ekadashi पे singhar हुआ है।
जी हाँ गाइस, आप देख पा रहे होंगे। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. तो गाइस देखिए हमारा puja हो चुका है, आप देख पा रहे होंगे। अब हम लेकर आएंगे बच्चों के लिए दूध। जी हाँ, तो कुछ इस तरह से मेरा puja हुआ है। अब कलश स्थापना इसलिए हम नहीं कर सकते क्योंकि स्पेशल puja हमें नहीं करना है, जो नॉर्मली puja है वही हमें करना है। आपको तो पता है गाइस, बार बार हम आपको हर वीडियो में बताते हैं, अभी हमारे यहाँ नॉर्मली ही puja होगा। जी हाँ, आप देखिए इस तरह से हमारी कुछ puja हुई है। वीडियो पसंद आता है लाइक सब्सक्राइब एंड कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।